सब्सक्राइब कीजिए Defence Squad channel को और बेल आइकन को दबाइए लेटेस्ट डिफेंस वीडियोस सबसे पहले देखने के लिए। हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका डिफेंस ज्ञान सीरीज के एक फ्रेश एपिसोड में। आज के एपिसोड में हम आपको भारत की सबसे पहली और सबसे पुरानी पैरामिलिट्री फोर्स assam rifles के बारे में जानकारी देंगे। So without wasting any time, let's begin. Assam Rifles Bharat की सबसे पुरानी पैरामिलिट्री फोर्स है, जिसे ब्रिटिश शासनकाल में कैचर लेवी के नाम से 1835 में स्थापित किया गया था और तब से कई बार इस पैरामिलिट्री फोर्स का नाम बदल चुका है। 1883 में इसका नाम बदलकर आसाम फ्रंटियर पुलिस रखा गया और फिर 1891 में इसका नाम आसाम फ्रंटियर पुलिस से बदलकर आसाम मिलिट्री पुलिस रखा गया और फिर 1913 में इसका नाम बदलकर Eastern Bengal and Assam military police रखा गया और फिर आखिर में 1917 में इसका नाम एक बार फिर से बदलकर assam rifles रखा गया और तब से लेकर अभी तक इसे assam rifles के नाम से ही जाना जाता है। इस पैरामिलिट्री फोर्स को शुरुआत में केवल 5 बटालियंस के साथ शुरू किया गया था और आज के समय में इस पैरामिलिट्री फोर्स में टोटल 46 बटालियंस हैं, जिनमें लगभग 63,747 एक्टिव पर्सनल्स हैं। assam rifles आज़ादी से पहले फर्स्ट और सेकेंड वर्ल्ड वॉर में भी हिस्सा ले चुकी है। assam rifles को फर्स्ट वर्ल्ड वॉर में यूरोप और पश्चिमी एशिया के देशों में युद्ध में कई मोर्चों पर तैनात किया गया था और जबकि सेकेंड वर्ल्ड वॉर में assam rifles के जवानों ने इंपेरियल जापानीज आर्मी का मुकाबला किया था। और मौजूदा समय में assam rifles को भारत सरकार की one border one force policy के तहत भारत म्यांमार सीमा की सुरक्षा पर तैनात किया गया है। assam rifles गृह मंत्रालय के तहत आती है और उसका हेडक्वार्टर शिलोंग में स्थित है। assam rifles को इंडियन आर्मी ऑफिसर्स द्वारा लीड किया जाता है और ये सिक्योरिटी फोर्स भारत की आंतरिक सुरक्षा के लिए जिम्मेदार है। और इस सिक्योरिटी फोर्स द्वारा भारत म्यांमार सीमा पर काउंटर इंसर्जेंसी और बॉर्डर सिक्योरिटी ऑपरेशंस कंडक्ट कराए जाते हैं। और इसके अलावा वॉर सिचुएशंस में इन पैरामिलिट्री फोर्सेस को इंडियन आर्मी की मदद के लिए भी इस्तेमाल किया जाता है। assam rifles के जवानों को जंगल वॉरफेयर जैसी सिचुएशंस के लिए खास तौर पर ट्रेन किया जाता है और ये जवान गोरिल्ला टैक्टिक्स में भी एक्सपर्ट होते हैं। assam rifles का मोटो है Sentinels of the North East, जिसका मतलब ये हुआ कि भारत के उत्तर पूर्वी क्षेत्र के पहरेदार। 1962 में हुए भारत चीन युद्ध के दौरान चीनी सैनिकों ने नॉर्थ ईस्ट के कई इलाकों में कब्जा करना शुरू कर दिया था और तब इन चीनी सैनिकों की बढ़त पर रोक लगाने के लिए assam rifles को नॉर्थ ईस्ट रीजन पर तैनात किया गया। और फिर चाहे फर्स्ट वर्ल्ड वॉर हो या फिर नॉर्थ ईस्ट रीजन में चल रहे counter insurgency operations, Assam Rifles ने हर बार अपनी भूमिका को एक बेहतरीन तरीके से निभाया है। और दिसंबर 1988 से लेकर फरवरी 1990 के बीच श्रीलंका में ऑपरेशन पवन के दौरान भी assam rifles की 3 बटालियंस को काउंटर इंसर्जेंसी ऑपरेशंस के लिए तैनात किया गया था।
Assam Rifles को अदम्य साहस और वीरता के लिए कई सारे गैलेंट्री अवार्ड से भी सम्मानित किया जा चुका है, जिनमें 4 अशोक चक्र, 5 वीर चक्र, 31 कीर्ति चक्र, 120 शौर्य चक्र, 5 परम विशिष्ट सेवा मेडल, 12 अति विशिष्ट सेवा मेडल, 188 सेना मेडल, 74 विशिष्ट सेवा मेडल, 1 युद्ध सेवा मेडल और 10 मेंशन इन डिस्पैचेस जैसे अवार्ड शामिल हैं। और इनके अलावा assam rifles के जवानों को कई सारे सिविल अवार्ड से भी सम्मानित किया गया है। तो हमारे आज के इस एपिसोड के लिए इतना ही। अगर इस वीडियो को लेकर आपका कोई सुझाव या सजेशंस हो तो उसे कमेंट सेक्शन में शेयर जरूर करें। और अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो इस वीडियो को लाइक करें और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करें। और अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।